नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maha IndraJal में। दोस्तों, नवरात्रि यानी कि माता के पवित्र नौ दिनों का समय चल रहा है और दोस्तों इन नौ दिनों में लोग अनेक प्रकार के टोटके करते हैं ताकि उनके ऊपर माता लक्ष्मी की कृपा होनी शुरू हो जाए और उनके जीवन में पैसा ऐसे बरसे जैसे बरसात में पानी बरसता है। दोस्तों यदि आप मालामाल होना चाहते हैं, अमीर बनना चाहते हैं, तो दोस्तों नवरात्रि के दिनों में आप इस टोटके को जरूर करें। दोस्तों कुछ प्रयोग ऐसे होते हैं जो विशेष दिनों में ही किए जाते हैं, जैसे नवरात्रि, दीपावली या होली का जो समय है इसमें ही किए जाते हैं। तो दोस्तों नवरात्रि का समय चल रहा है, नौ दिनों का समय चल रहा है, जो टोटका हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों इसको आप एक बार जरूर प्रयोग करें। निश्चित रूप से माता की कृपा आपके ऊपर होगी और आपके जीवन में धन धान्य आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों एक सिक्का और लाल कपड़ा खोल देगा आपकी किस्मत। जी हाँ दोस्तों, एक सिक्का और लाल कपड़ा, इसके माध्यम से ही हम इस प्रयोग को करेंगे, इस टोटके को करेंगे और बहुत ही सरल सा प्रयोग है, सरल सा टोटका है। तो दोस्तों जान लेते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारा चैनल Maha IndraJal सब्सक्राइब करें, साथ ही आप बेल के आइकन को भी दबाएं ताकि हम जो भी वीडियोस अपलोड करें वे आप तक पहुंच जाएं। दोस्तों माता लक्ष्मी की यदि आप कृपया प्राप्त करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन धान्य की कमी ना रहे और लक्ष्मी माता की कृपया आपके ऊपर बनी रहे, तो दोस्तों बहुत ही सरल सा प्रयोग है, इसे आप जरूर करें। दोस्तों कुछ छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए। इससे पहले कि हम आपको इस प्रयोग के बारे में बताएं, कुछ छोटी-छोटी बातें भी आपको ध्यान रखनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो आपके घर में जो पॉजिटिव एनर्जी है वो नहीं आएगी। क्योंकि दोस्तों जब तक घर में पॉजिटिव एनर्जी नहीं होगी तब तक लक्ष्मी माता की कृपा भी हमारे ऊपर नहीं बनेगी। तो दोस्तों क्या है ऐसी छोटी-छोटी बातें जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों एक बात का आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप सोने जाएं रात्रि में बेड पर, तो दोस्तों कभी भी आपको जुराबे पहनकर नहीं सोना चाहिए। जुराबे उतारकर पैर को धोकर और पैर को पोंछकर तभी आप बिस्तर पर जाए, गीले पैर लेकर भी आपको बिस्तर पर नहीं जाना चाहिए। दोस्तों तुलसा, जिसे हम माता लक्ष्मी का रूप मानते हैं, कुछ लोग तुलसा को जब खाते हैं तो चबाकर खाते हैं। दोस्तों ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें, भूल कर भी ना करें। तुलसा को कभी भी चबाकर ना खाएं, क्योंकि तुलसा को लक्ष्मी माता का रूप माना जाता है। तुलसा को लें और इसे पानी के साथ निगल लें। आपको इतना करना है और आप देखेंगे कि आपके जीवन में चमत्कारी रूप से परिवर्तन आने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों और भी छोटी-छोटी बातें हैं, जैसे रात के समय कभी आपको दही नहीं खानी चाहिए, क्योंकि रात के समय अगर दही खाते हैं तो लक्ष्मी माता हमसे रूठ जाती है। कभी भी रात के समय दही नहीं खानी चाहिए। दही खाने का सही समय है दिन में, यानी सूर्यास्त से पहले।
तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं वो सरल सा प्रयोग, सरल सा टोटका जो आपको इन नवरात्रि के दिनों में अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, आप एक लाल रंग का कपड़ा ले लें, सरल आपको आसानी से मिल जाएगा, सरलतापूर्वक मिल जाएगा। और दोस्तों, एक आपको सिक्का लेना है, आप एक रुपये का, दो रुपये का, पाँच रुपये का या दस रुपये का कोई सा भी सिक्का हो आप ले सकते हैं। और दोस्तों, एक लाल रंग का धागा आपको लेना है। लाल रंग का धागा आपको बाजार से मिल जाएगा। आप जो ऊन का गोला होता है, लाल रंग की जो ऊन होती है वो ले सकते हैं, या अगर आपको लाल रंग का धागा ना मिले तो जो कलावा होता है, जो मोली होती है जिसे हम कलाई में पहनते हैं, कलाई में बांधते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। अब दोस्तों प्रयोग आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों किसी भी दिन नवरात्रि में किसी भी दिन आप एक पात्र में आप थोड़ा सा पानी ले लें और उसमें कच्चा दूध आप डाल दें। और कच्चा दूध डालने के बाद आप इसमें जो सिक्का था एक रुपए का, दो रुपए का या पांच रुपए का, उस सिक्के को आपको इस दूध वाले पात्र में आपको डाल देना है। इसके पश्चात अच्छे तरीके से धोकर इसको साफ करने के पश्चात आप जो लाल रंग का कपड़ा आपके पास था, दोस्तों ध्यान रखना है, जो लाल रंग का कपड़ा आप प्रयोग करेंगे ये बिल्कुल नया होना चाहिए, कोरा होना चाहिए, ये प्रयोग किया हुआ कपड़ा नहीं होना चाहिए। आप बाजार से ला सकते हैं, छोटा सा कपड़ा लेकर आना है, जितना बड़ा रुमाल होता है इतना बड़ा कपड़ा आपको लेकर आना है। अब दोस्तों इस रुमाल में जो एक रुपए का या दो रुपए का जो भी सिक्का था, जो आपने दूध और जल में धो लिया था अच्छी तरीके से, आप इस लाल रंग के कपड़े में उस सिक्के को आप अच्छी तरह लपेट दें और जो लाल रंग का धागा था या जो मोली थी जिसे कलावा बोलते हैं, उससे आप इसको गांठ बांधकर कुछ धागा छोड़ दीजिए ताकि हम इस प्रयोग को लटका सकें, इस टोटके को लटका सकें। दोस्तों इसके पश्चात जो ये लाल रंग के कपड़े में जो आपने सिक्का जो बांधा था लाल रंग के कपड़े से, अब आप इस सिक्के को माता के आगे रखते हैं। माता के श्री चरणों में आप इसको रख दें और लक्ष्मी माता से प्रार्थना करें कि हे लक्ष्मी माता, हमारे घर में जो भी दरिद्रता है, जो भी हमारे घर में अशांति है, जो भी हमारे घर में रुकावटें आ रही हैं, वो दूर हो जाएं। हे माता लक्ष्मी, हमारे घर में अपनी कृपया बनाए रखें, बाल बच्चों के ऊपर अपनी कृपया बनाए रखें, घर में दरिद्रता का नाश हो, घर में अराजकता का नाश हो और हमारे घर में तरक्की, मान सम्मान, यश वृद्धि, कीर्ति, इसकी वृद्धि होती चली जाए। दोस्तों लक्ष्मी माता से आप प्रेम पूर्वक हाथ जोड़कर आप प्रार्थना करें। दोस्तों लक्ष्मी माता जो कि धन को देने वाली है, यश कीर्ति को देने वाली है, वो निश्चित रूप से आपकी भावना को समझेगी और दोस्तों आपकी ऊपर अपनी कृपा करेगी। इसके पश्चात दोस्तों जो ये प्रयोग था, जो लाल रंग का जो आपने तैयार किया है प्रयोग टोटका, इसको आप अपने घर के मुख्य द्वार पर दाहिनी दिशा में लटका दें।
दाहिनी दिशा में किस तरफ लटकाना है? जब आप अपने घर में प्रवेश करेंगे तो प्रवेश करते समय, यानी बाहर से अंदर जाते समय, प्रवेश करते समय जो आपका दाहिना हाथ है उस तरफ आपको लटकाना है। तो जब आप घर से बाहर निकलेंगे तो आपके बाईं तरफ होगा और जब आप घर में अंदर प्रवेश करेंगे तो आपके दाहिनी तरफ होगा। और आप इस टोटके को, इस प्रयोग को अपने जो मेन गेट है, मुख्य द्वार है, उसकी चौखट में आप लटका दें। दोस्तों इससे क्या होगा, एक तो आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी, पॉजिटिव वाइब्रेशंस आएंगी और दोस्तों माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होनी शुरू हो जाएगी। देखिए दोस्तों, माता लक्ष्मी तो सबके ऊपर अपनी कृपा कर रही है। आपके आसपास लोगों के पास बहुत धन संपत्ति है लेकिन आपके पास नहीं है। तो दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपके ऊपर भी माता की कृपा हो तो दोस्तों आप इस टोटके को जरूर लटकाएं, क्योंकि दोस्तों इससे जो माता रानी की जो कृपा है वो आपके घर की तरफ आकर्षित होनी शुरू हो जाएगी। दोस्तों ये एक प्रकार का निमंत्रण है माता लक्ष्मी को। आप माता लक्ष्मी को निमंत्रण दे रहे हैं इस प्रयोग के द्वारा कि हे माता लक्ष्मी, आप भी मेरे घर में आइए और मुझे अपना आशीर्वाद दीजिए और मेरे ऊपर और मेरे परिवार के ऊपर अपनी कृपा बनाकर रखिए। दोस्तों बहुत ही सरल सा प्रयोग है। दोस्तों नवरात्रि के पवित्र दिन चल रहे हैं, माता के दिन चल रहे हैं, आप इन दिनों में एक बार इस टोटके को अवश्य कर लें। दोस्तों कुछ नहीं पता कब कौन सा प्रयोग, कौन सा टोटका हमारी जिंदगी बदल दे। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये जो टोटका है, ये प्रयोग है, ये निश्चित रूप से आपके ऊपर, आपको ये सूट करेगा और माता की कृपा आपके ऊपर, माता रानी की कृपा आपके ऊपर अवश्य होगी। दोस्तों इसी कामनाओं के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी।